हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग करने जा रहे हैं CASE STUDY-1 for CLASS 9TH। CBSE ने केस स्टडी के क्वेश्चंस को पहली बार क्लास टेंथ के लिए इंट्रोड्यूस किया है, तो same to same CLASS 9TH के लिए भी हो जाता है। Let's start to learn something new, EDU TERRA mission of success. तो स्टूडेंट्स देखिए, ये हमारा केस स्टडी का क्वेश्चन आ चुका है। A tire manufacturing company kept a record of a distance covered before a tire needed to be replaced. The table shows the results of 1000 cases. Distance in kilometer, frequency less than 4000 20, 4000 to 9000 210, 9001 to 14325, more than 14445. If you buy a tire of this company, what is the probability that? तो ये क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड है। तो सॉल्यूशन शुरू करने से पहले आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल EDU TERRA पर स्वागत है। अगर आप इस पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए इसका हम लोग फर्स्ट पार्ट करते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट आ चुका है, A, it will need to be replaced before it has covered 4000 kilometre. तो फर्स्ट ऑप्शन है 0.02, second option 0.002, third is 0.2, fourth one is none of these. यानी आपको प्रोबेबिलिटी बतानी है it will need to replaced before it has covered, यानी 4000 किलोमीटर से पहले। तो देखिए इसका solution, formula probability PE equals to favourable outcomes, favourable outcomes divided by total number of outcomes. तो इसकी टैगलाइन जो दी गई है, एक फॉर्मूले का जादू, यानी कि केवल एक यही फॉर्मूला इस पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपकी हेल्प करेगा। तो एक बार मैंने फर्स्ट पार्ट में आपको फॉर्मूला लिखकर दिखा दिया है। देखिए 1000 केसेस हैं और लेस देन 4000 में 20 है, सो 20 अपॉन 1000, तो 20 अपॉन 1000 करेंगे और इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 0.02। Option number 1 is correct. तो हम अपना आंसर फर्स्ट टिक कर लेंगे। तो आइए चलते हैं अपने सेकंड पार्ट पर। तो ये आ गया हमारा part B, it will last more than 9000 kilometre. तो इस बार हमें मोर देन 9000 किलोमीटर लेना है। तो मोर देन 9000 के लिए फ्रीक्वेंसी यानी favourable outcomes 325 plus 445, यानी 9000 से ज़्यादा तो वो तो 14000 तक जा सकता है, तो ये आ जाएगा हमारा 770। तो एक फॉर्मूले का जादू यानी probability equals to 770 divided by total number of cases कितने थे आपको याद हो, 1000। So solve it, 0 0 cancel and the answer is 0.77। Option number 3 is correct. तो बहुत आसान है केस स्टडी। चलिए C part, it will need to be replaced after it has covered somewhere between 4000 kilometre and 14,000 kilometre. यानी इस बार आपको जो प्रोबेबिलिटी बतानी है वो 4000 किलोमीटर से लेके 14,000 किलोमीटर तक के लिए बतानी है। तो probability of the event formula वही, देखिए इस बार क्या हो जाएगा हमारे पास 4000 किलोमीटर एंड 14,000। तो क्या करेंगे हम 210, 325 दोनों को ऐड कर देंगे। सो 210 प्लस 325 डिवाइडेड बाई 1000। टोटल केस कितने हैं, 1000 है। अगर आप भूल गए हों तो वीडियो को पॉज करके पीछे चेक कर सकते हैं। सो 535 डिवाइडेड बाई 1000, आंसर आ जाएगा 0.535। Option number 2 is correct. तो आइए चलते हैं अपने अगले पार्ट डी की तरफ। तो ये हमारा पार्ट डी आ चुका है। What is the probability of sure event. तो श्योर इवेंट का मतलब 100% है, तो सभी को पता है इसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी 1। Option number 1 is correct. ये आ गया हमारा part E. It will last more than 14,000 kilometre. इस बार आपको मोर देन 14,000, तो मोर देन 14,000 की frequency 445। So probability of the event equals to 445 upon 1000. So here we completed each and every part, मतलब पांचों पार्ट का सॉल्यूशन हो चुका है with proper hint, proper guideline. और मुझे उम्मीद है कि आपको प्रोबेबिलिटी का कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा एक फॉर्मूले का जादू, और वो फॉर्मूला कौन सा था? Probability of the event equals to favourable outcomes divided by total number of outcomes. तो इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।